दोस्तो ओम नमेश शिवाए स्वागत है आपका हमारे इस यूटूब चैनल सिवजी अश्टलोजी पर तुलसी को छुकर चुपचाप तीन बार बोल दें ये दो सब्द जो मागोगे तुरंत इक्षा पूरी होगी दोस्तो हमारे हिंदु धर्म में तुलसी पूजन का विशेस रूप से महत बताया गया है क्योंकि तुलसी के पौधे को माता लक्ष्मी जी का प्रतीक माना जाता है तुलसी के पौधे में माता लक्ष्मी जी का वास भी माना जाता है कहा जाता है कि जिस घर में हर रोज तुल पूलसी की पूजा करने से मौक्ष की भी प्राप्ती होती है और पापों का नास होता है। कहते हैं कि जिस घर में तूलसी का पौधा होता है वहाँ देवी देपताओं का निवास होता है शाति तूलसी उस घर की नाकारात्मक उर्जा को सवाप्त कर देती है और घर में केवल और केवल साकरात्मकुर्जा का संचे करती है पौराणिक मानताओं के अनुशार रोज तुलसी पूजा करने से धन संपदा, बैभाव, शुक और संब्रद्धी की प्राप्ती होती है और मालक्ष्मी हमेशा प्रसन रहती है वहीं पदम पुराण की अगर बात करें तो पदम पुराण के अनुशार जहां तुलसी का पौधा होता है वहां ब्रह्मा, विश्णू, शंकर यानि तरदेबों का निवास होता है और तुलसी की पूजा करने से महापाप भी उशी प्रकार नश्ट हो जाता है जैसे शूर के उदय होने पर अन्धकार नश्ट हो जाता है आपके घर में ग्रह कलेस रहता हो या फिर घर में हमेशा गरीबी बनी रहती है या पैसा आता तो है लेकिन टिकता नहीं या फिर जीवन में किशी न किशी तरह कोई परेशानी आती रहती है तो आज हम आपको एक खास मंतर के बारे में बताने जा रहे हैं यद इस मंतर का जाप आप तुलसी को छूकर तुलसी के पूजन के दवरान करते हैं तो मातर कुछ ही दिनों के अंदर आपकी हर परिशानी दूर हो जाएगी और घर में इस थाई रूप से मा लक्ष्मी का वास रहेगा शाथी घर में खुशहाली का वाता वरन भी बना रहेगा घर में कभी दुख दरिता गरीबी का बाश नहीं होगा तो आएए जानते हैं इस खास मंतर के बारे में लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे रुक्ष्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा दोस्तों के साथ सेर कर दीजेगा और ये दिपहली बारा हैं हमारे चेनल पर तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रिस जरूर कर लीजेगा दोस्तों मंतर जाप के लिए रोज की भाति अपने इश्ट देव की पूजा पाठ जरूर करें इसके बाद तुलसी के पास जाकर सबसे पहले तुलसी जी को प्रडाम करें इसके बाद तुलसी को सुद्ध जल अर्पित करें और आप चाहें तो गंगा जल भी अर्पित कर सकते हैं इसके बाद उन्हें शिंदूर और हल्दी चढ़ाएं ये तुलसी का शिंगार होता है जो हर किशी को पशंद है इसके बाद तुलसी के नीचे घी का दीपक परजलित करें और धूप अगरबत्ती जरूर करें तुलसी की साथ परिक्रमा अवश करें इसके बाद तुलसी के सामने बैठकर कम से कम एक जारा बार तुलसी की माला से एक खास मंत्र का जाब करें मंत्र कुछ इस प्रकार से है इस मंत्र का जाब आप अवश करें मंत्र जाब की बाद अपने सभी मनोकामनाय तुलसी जी को छूकर बोल दें ऐसा करने से आपकी मनोकामना शीधे भागवान तक पहुँशती है जैसे कि आप जानते हैं कि तुलसी भागवान बिश्व जी को बहुत प्री है इसके अलावा भागवान बिश्व जी के अराधना ब्रम्ह भी करते हैं शाथी सिव जी भी करते हैं यानि कि घूम फिरकर बात कहें तो तरदेवों की कृपा आप पर बनी रहेगी इस मंदर के प्रभावशे खुद भागवान को आपकी इक्षा वश्य पूरी करने पड़ेगी तो इसके लिए तो वो बीवस हो जाएंगे तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तो अगर आपको ये वीडियो पशंद आया तो वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा कमेंट में लिखे जै मातुलसी